Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम 11 जून 2020 की All India Radio News, the Indian Express newspaper editorial discuss करते हैं। सबसे पहले टॉप हेडलाइंस देख देखेंगे और इसमें काफ़ी सारे आज एडिटोरियल और न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, जैसे कि नेपाल के पीएम और यूपी के सीएम की जो कंट्रोवर्सी है वो है, और पहली बार जो चाइना है, चाइना की ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है ऑन LAC, जो डी एस्केलेशन हो रहा है वहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा GM seeds, genetic modified crops और सीड्स क्या होते हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर UNCIRF के बारे में न्यूज़ में था, ठीक है, तो वो भी देखेंगे। स्लो कर्व जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ रिज्यूम हो रही हैं धीरे धीरे, तो वो आर्टिकल है। राइट मूवमेंट फॉर left, तो ये भी एक एडिटोरियल था, वो डिस्कस करेंगे। न्यूजीलैंड पे एक आर्टिकल है, तो वो सब देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं, number of recovered COVID nineteen patient exceeds number of active patient for first time. Delhi hospital asked to display availability of beds and cost LED boards. And PM Modi assures Assam CM of all possible support to deal with Bagan fire incident. And कल मैंने आपको वो भी बताया था कि इम्पोर्टेंट बर्ड एरिया भी है वहाँ पे, तो उस बर्ड एरिया का आप नाम बताइए इन अ कमेंट सेक्शन, ठीक है, कि क्या है। Two hundred stranded Indian national repatriate from Maldives today and PM reviews Kedarnath development and reconstruction project with Uttarakhand government. तो ये आपको जो चार धाम है उसके नाम भी पता होने चाहिए, है ना। क्या क्या है चार धाम के नाम? बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री एंड गंगोत्री, ठीक है। बद्रीनाथ में आपके शिव शिव की पूजा, विष्णु की पूजा होती है, एंड केदारनाथ में शिव की, एंड जो आपका यमुनोत्री है यम, यमुना देवी की, एंड गंगा गंगा माता की, ठीक है, गंगोत्री में। तो यहाँ पे मतलब these area known as, these are known as Chhota Char Dham, ठीक है, to differentiate them from the bigger circuit. Bigger circuit में आपके क्या क्या आता है? बद्रीनाथ तो आता ही है, फिर द्वारका आता है, और पुरी, और आपका रामेश्वरम, ठीक है। तो ये भी श्राइन के जो नाम है चार धाम, वो पता होने चाहिए। नेक्स्ट जो न्यूज़ है यहाँ पे ये हम पढ़ेंगे United States Commission on International Religious Freedom, ठीक है। इसके अलावा भी न्यूज़ है, उसके लिए आपको पूरी वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। जैसे लॉयन, एक LION Census जो हुआ है, इस बार तो हुआ नहीं है लॉकडाउन की वजह से, लेकिन लॉयंस की जो संख्या है Gujarat में वो बढ़ी है, तो वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो हम्म, सबसे पहले जो USCIRF है वो क्या है? Independent bipartisan US federal government commission dedicated to defending the universal right to freedom of religion on belief abroad, ठीक है। तो ये चीज़ बोली गई है। और ये एडवाइजरी बॉडी भी है यूएस कांग्रेस की, USCIRF। और ये क्या करता है? फैक्ट्स को और जो Religious Freedom है उसका जो वायलेशन होता है कहीं पे किसी कंट्री में, किसी भी कंट्री में धार्मिक स्वतंत्रता का क्या होता है, उल्लंघन होता है, तो उन सारे फैक्ट्स को चेक करता है, उसके बाद पॉलिसी बनाता है, फिर वो रिकमेंडेड करता है president and the secretary of state and Congress को, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो क्या है? वाशिंगटन डीसी में। एंड इंडिया का जो स्टैंड है अभी, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि रिसेंटली अभी उन्होंने ने इंडिया की रैंकिंग डाउनग्रेड की है और कंट्रीज़ ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, ठीक है, सीपीसी में डाल दिया है हमें। तो 2020 की जो रिपोर्ट थी उसे हमने कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न में डाल दिया है। तो ये बायस्ड और टेंडेंशियस इंडिया ने बोला है इसको कि मतलब बहुत ज़्यादा ही बायस्ड ये इनकी रिपोर्ट है। And USCIRF has placed India alongside China, तो हमें मतलब China, North Korea, Saudi Arabia and Pakistan की जो टीयर टू कंट्रीज़ हैं उस लिस्ट में हमको भी डाला है। और this is the first time after since 2004 that India has been placed in CPC, ठीक है। 2002 में जो Gujarat रॉयट्स हुए थे उसके बाद से अभी ये हुआ है। And designation of the CPC is the top tier recommendation by when it comes to violation of international religious freedom, ठीक है। तो ये स्पेशल वॉच लिस्ट कंट्रीज़ में ये आते हैं और फॉर सीवियर वायलेशन। रीज़न यही है कि 2019 में डाउनग्रेड हुई थी क्योंकि जो एन एन आर सी था, सी ए ए था और एंटी कन्वर्जन लॉज जो थे, situation in Jammu and Kashmir थी, और इस वजह से ये हमें रिलीजियस फ्रीडम में जो था मतलब बोला गया था कि जो माइनॉरिटीज़ हैं स्पेशली फॉर मुस्लिम, तो उनके जो राइट्स हैं उनका हनन हो रहा है। जो ओ आई सी था, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, तो उन्होंने भी क्रिटिसाइज़ किया था कि जो इंडियन गवर्नमेंट है वो growing Islamophobia in the country ये सब कर रहे हैं, तो इस वजह से ये किया था। अभी लेकिन इनकी रिपोर्ट को हमने सीधा सीधा मतलब मना कर दिया है। और अभी और जो इनके जो टीम थी USCIRF की टीम, तो इनको वीज़ा देने से भी मना कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे पहली न्यूज़ देख लेते हैं, पॉजिटिव कंसेंसस। तो China confirms both are taking steps to ease LAC situation, ठीक है। तो मेजर जनरल की जो मीटिंग हुई थी, two armies meets, India wants to backs, तो पहली ये मतलब इनकी ऑफिशियल स्टेटमेंट ये आई है कि जो भी Galwan और Hots pring एरियाज़ हैं लद्दाख में, तो वहाँ पे जो है अपने जो भी वो बिल्डअप वगैरह कर रहे हैं आर्मी, तो वो क्या कर रहे हैं, स्टेप बैक कर रहे हैं वहाँ से, ठीक है। अब both sides agree that there is need to implement the consensus among the leaders of two countries, है ना। तो ये भी कल बोला गया था, इंश्योर किया गया था कि जो डिफरेंसेस हैं वो do not escalate into disputes, ठीक है। तो डिस्प्यूट में कन्वर्ट नहीं होने चाहिए। फिजिकल वेरिफिकेशन इसके लिए चाहिए होगा, सैटेलाइट इमेजरी से मतलब वेरिफिकेशन होता रहेगा कि वहाँ पे कंप्लीट डिसएंगेजमेंट हो भी रहा है या नहीं। अब जो कॉन्फ्लिक्ट है वो कहाँ पे, the two slide sides were involve in face off at five location, ठीक है। तो पांच लोकेशन है वो P P fourteen, fifteen and seventeen and finger area at Pangong Tso and Chushul, ठीक है। तो फोर्टीन पे तो वेंसडे को हो चुकी है ऑलरेडी बात, फिफ्टीन सेवनटीन पे अब बातचीत होगी। अभी तक Fingers Area जो Pangong Tso है और Chushul है उस पर अभी बातचीत मतलब अभी नहीं हुई है, है ना। तो वो अभी देखते हैं कब तक होगी, आने वाले जो नेक्स्ट टेन डेज है उसमें ये होगा डिस्प्यूट रिजॉल्व। क्योंकि यहाँ पे आपको पता होगा फिंगर्स जो एरिया है in the north bank of Pangong Tso where Chinese troops are not allowing Indian patrols beyond finger four, ठीक है। तो इंडिया जो क्लेम करता है वो कहाँ तक करता है, फिंगर एट तक, लेकिन पेट्रोलिंग हम कहाँ तक कर रहे हैं, फोर तक। और जो चाइनीज़ ट्रूप है वो हमें फिंगर फोर से आगे मतलब मूवमेंट नहीं करने दे रहे हैं ना। It is eight kilometre west of finger eight which India says denotes the L A C. तो ये सब इसमें था। नेक्स्ट जो न्यूज़ थी यहाँ पे Kejriwal dial dials down on tussle with LG but ups estimate on bed numbers, ठीक है। तो आप ये बताइएगा कि एलजी को जो डिस्क्रिशनरी पावर है वो कौन से आर्टिकल में दी गई है, ये परसों मैंने बताया था। इसके अलावा जो दिल्ली को जो आ, मिला था स्टेटहुड का जो मतलब यूनियन टेरिटरीज, और वो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था, ठीक है, ये भी बता सकते हैं। Rap to India on religious freedom, ये भी हमने अभी पढ़ ही चुका है कि ये क्या था। UNCIRF had recommended to US administration that India be designated country of particular concern, है ना। 2004 के बाद से आप अब ये पहली बार हमें इसमें डाला हुआ है और जो है वीज़ा डिनाइल कर दिया था इनकी टीम को। Next, ED files money laundering case against Vedanta. तो यहाँ पे ईडी के बारे में आया हुआ है, तो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में तीन चार बार चर्चा हुई है न्यूज़पेपर में, तो इसके बारे में जानना जरूरी है। तो फर्स्ट मई 1956 को इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। फर्स्ट मई 1956 को इस्टेब्लिशमेंट हुआ था ईडी, और उस टाइम पे एज अ इन्फोर्समेंट यूनिट इसका नाम था, ठीक है। और ये जो आता था किसके अंतर्गत आता था, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंतर्गत आता था। लेकिन 1957 में इसको रिनेम करके ईडी कर दिया गया, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। अभी आता है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंतर्गत, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंतर्गत। और दो जो फिस्कल स्पेशल जो एक्ट हैं उसको ये देखता है, एक तो foreign exchange management act of 1999 and second one is PMLA, prevention of money laundering act of 2002, ठीक है। तो इसको ये देखता है। स्पेशल कोर्ट्स भी सेटअप की गई हैं इसके लिए, पीएमएलए स्पेशल कोर्ट्स, जो कि केवल जो एक तरह से जो आर्थिक मामलों की खुफिया एजेंसी होती है वही है ये, ठीक है। नेक्स्ट है ICMR to put up new treatment protocol on website today. तो आज देखते हैं आईसीएमआर ने क्या क्या मतलब प्रोटोकॉल्स नए हैं, कल हम फिर उसे डिस्कस करेंगे। तो वही क्योंकि सारे जो है यूज़ होंगे। तो अभी जो है remdesivir was granted emergency use authorisation by US Food and Drug Administration, और इसका यूज़ हो रहा है। लेकिन इंडिया अभी क्या कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग बायोसिमिलर्स, ठीक है। तो उस पर हम ध्यान दे रहे हैं कि बायोसिमिलर्स को हम बनाएं। बायोसिमिलर्स क्या होते हैं, biological product that is developed to be similar to an already approved biologic. Hospital so far do not have the drug intensivities intensive care physicians, ठीक है। तो ये सब चीज़ें भी बोला है। Recovered cases more than active cases, health ministry का ऐसा कहना है। तो रिकवरी रेट जो है 48.88% हो गया है अभी हेल्थ मिनिस्टर के जो ऑफिशियल स्टेटमेंट है। और इंडिया की अगर हम बात करें, although among 50 countries with the highest case count, India has the 29th highest recovery rate according to John Hopkins University. Recovery rate Germany का नाइन्टी पर, 91% है, टर्की का 84%, इसराइल का 83%, ईरान का 78, इटली स्पेन 62% एंड रशिया का 49%। इंडिया का जो है ट्वेंटी नाइन्थ हाईएस्ट में हम आते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ें इसमें बोली गई हैं कि even is the gap between the number of recovered and active cases narrowing, the World Health Organization, उन्होंने ये कॉशन रिलीज़ किया था कि मतलब अभी भी मतलब फिर भी यूरोप की जैसे सिचुएशन इंप्रूव हो रही है, लेकिन फिर भी अमेरिका और साउथ एशिया से काफ़ी ज़्यादा केसेस आ रहे हैं, है ना। तो ज़्यादा मतलब खुश होने वाली तो इतनी बात नहीं है। यहाँ पे जो है काफ़ी जो है Uttarakhand introduce austerity measure to deal with lockdown fallout. तो यहाँ पे काफ़ी सारे जो हेल्थ डिपार्टमेंट है और जो पुलिस है, तो यहाँ पे बोला गया कि इसमें no post would be created and there will be a complete ban on appointment on daily wages and contractual basis, ठीक है। In current financial year twenty twenty one there will be no hike in the pay scale for any post, salary वगैरह किसी की भी नहीं बढ़ेगी किसी भी पोस्ट की। और जो परमिशन जो भी ऑफिसर्स हैं, मतलब चाहे वो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के लिए हों, तो उनको पार्टिसिप ऑफिसर को अगर वो कहाँ फॉरेन में अगर कहीं जाते हैं फॉरेन कंट्रीज़ में, तो उनको इजाज़त नहीं है। Workshop seminars organise in foreign countries for which the government will have to bear expensive. तो ये यही सब चीज़ें हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। India faked river boundary says Nepal PM slams Adityanath remark, ठीक है। तो अभी जो यूपी के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, तो इन्होंने मतलब क्या बोला कि इंडिया और नेपाल दो अलग अलग देश हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या है उनकी जो आत्मा है वो एक है। हमारे जो हिस्टोरिकल और जो जो भी मतलब कल्चरल लिंक है, मैथोलॉजिकल लिंक्स है, वो काफ़ी सालों से, सेंचुरी से हैं। लेकिन नेपाल शुड रिमेंबर दिस कि Nepal should not repeat the mistake made by Tibet, है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है ना, नेपाल शुड नॉट रिपीट। तो ये कौन सी मिस्टेक की बात कर रहे हैं? नेपाल तिब्बत में क्या हुआ था नाइनटीन फिफ्टीज़ के अराउंड में चाइना ने तिब्बत को तिब्बत पर अटैक करके उसको अनेक्स कर लिया था। उसके बाद जो वहाँ के प्रोमिनेंट लीडर्स थे दलाई लामा और सारे लीडर्स, तो वो इंडिया में भाग के आ गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे फिर बोला गया था तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन। तो इसी मिस्टेक को वो बोल रहे हैं कि नेपाल ना रिपीट करे, ऐसा उनके साथ हो सकता है। तो नेपाल ने काफ़ी ज़्यादा मतलब इसको बहुत उससे वो पूरा ही गुस्सा हो गया है। तो नेपाल क्या बोल रहा है कि इंडिया मतलब जो ये योगी आदित्यनाथ जी हैं, तो इनका कमेंट बिल्कुल भी इरेलीवेंट और इलिजिटिमेट और इनअप्रोप्रिएट है, और इनको मतलब ऐसा बिल्कुल भी इनको बोलने का ऐसा हक नहीं है। दूसरे जो इंडिया के लीडर्स हैं उनको इन्हें समझाना चाहिए कि अभी मतलब ये सब चीज़ें सही नहीं है। और बाकी के जो आ, इंडिया ने मतलब क्या बोल रहे हैं कि हाँ यूपी के लिए मतलब इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यूपी का एक काफ़ी अच्छा खासा बॉर्डर जो है नेपाल के साथ लगता है, ठीक है। जो यहाँ पे सुस्ता टेरिटरी है तो वो इंडिया क्लेम करता है, तो नेपाल से लगती है, तो उस पर भी ज़्यादा डिस्प्यूट ये होता है, ठीक है। और बाकी के नेपाल का ये कहना है कि इंडिया ने बहुत सालों से मतलब वो क्या कर रहा है, कुछ लैंड को एक्वायर करने के लिए उन्होंने आर्टिफिशियल रिवर जो है वो बना दी है, है ना। ये फेक रिवर यहाँ पे दिख रहा है, Kali river station its army there, जिसको हम मतलब एज अ बाउंड्री नहीं मानते हैं, लेकिन Nepal was determined to get its territory back. तो यही सारी चीज़ें हैं। और नेपाल ने जो है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल भी लाया था to include this territories Nepal map, है ना। और बाकी के जो वहाँ पे समाजवादी पार्टी है उन्होंने विड्रॉन भी किया था, लेकिन अभी वो है पास भी करा रहे हैं।
तो यही चीज़ इसमें बोली गई है। और चाइना का वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंटरवेंशन हो रहा है तो उससे वो, उससे पहले स्टेटमेंट ये भी दी कि कि एट्टी फाइव परसेंट जो कोविड नाइन्टीन के केसेस हो रहे हैं नेपाल में, वो इंडिया से आ रहे हैं ना। तो ये सारी चीज़ें भी इंडिया जो है नेपाल बार बार बोलता जा रहा है। नेक्स्ट जो है स्लो टर्न, तो with lockdown restriction of being eased economic activities picking up. तो इसमें मतलब यही चीज़ बोली गई है कि जैसे जैसे जो रिस्ट्रिक्शन है लॉकडाउन से रिलेटेड तो वो कम हो रहे हैं, हट रहे हैं, तो इंडिया में क्या हो रही है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बढ़ रही है। मतलब प्री कोविड नाइन्टीन के जितनी तो नहीं होगी, लेकिन फिर भी अगर हम कंजम्पशन साइड की बात करें जैसे जी एस टी एन, तो ई वे बिल्स हैं जो, तो इंट्रा और इंटर स्टेट में मतलब क्या हो रहा है, इंटर स्टेट का अगर हम देखें तो वहाँ पे रिस्ट्रिक्शन की वजह से गुड्स का फ्लो प्रॉपर नहीं हो पा रहा है ना। हाउस होल्ड कंजम्पशन भी आगे आने वाले टाइम में बढ़ेगा, अभी तो नहीं बढ़ रहा है, बट फिर भी जब डिमांड क्रिएट होगी तो ये सब होगा। देन प्रोडक्शन साइड की अगर हम बात करें तो लेबर मार्केट जो डाटा है वो यही बताता है कि रिजम्पशन होगा इन, इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। और जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट था तो वो भी कितना था, सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट अभी हुआ है, पहले twenty seven point one percent था एक महीने पहले। तो जैसे जैसे जो भी रिस्ट्रिक्शन होंगे वो हटेंगे तो फिर धीरे धीरे क्या होता जाएगा, जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो क्या होंगे, बढ़ेंगी, जिससे जो लेबर मार्केट है वो भी इम्प्रूव होगी। और जित जितनी सारी इस बीच में जो जॉब लॉसेज हुई हैं तो उसकी रिकवरी तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिर भी काफ़ी सारी चीज़ों में जैसे electricity generation, railway revenue, while both continue to contract, the pace of contraction has eased, है ना। फिर भी ये सब चीज़ इसमें बोली गई है। और जो आरबीआई का डाटा है तो उसके अकॉर्डिंग जो आईएमपीएस और यूपीआई जो ट्रांजैक्शन होती थी तो वो भी जैसे प्री कोविड लेवल्स पे थी, वो अभी फिर से वैसी ही ट्रांजैक्शन हो रही हैं। प्लेइंग विद future, तो यहाँ पे जो यूजीसी है, United sorry UGC University Grant Commission, तो उन्होंने मतलब क्या बोला था, कुछ एडवाइजरी रिलीज गाइडलाइंस जारी की थी, जिसमें बोला गया था कि ये स्टेट्स का डिसीजन रहेगा, क्योंकि जिस हिसाब से जिसके स्टेट में जितने ज़्यादा केसेस हो रहे हैं आप उस हिसाब से एग्ज़ाम वगैरह कंडक्ट कराएं, है ना। तो अभी महाराष्ट्र में यही बोला गया है कि इस चीज़ में मतलब क्लैरिटी नहीं दी गई है कि एग्ज़ाम कब से होंगे, और ये चीज़ देना चाहिए था। एंड जॉब मार्केट और इकोनॉमी के लिए मतलब बहुत ही सही नहीं है, क्योंकि मतलब मेन कंसर्न क्या है कि सर्टिफिकेशन दिया जाएगा, क्योंकि बच्चों को मतलब जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के एग्ज़ाम नहीं होंगे और उनको सीधा आगे के लिए क्वालिफाइड कर दिया जाएगा, तो एक तरह से हम अनक्वालिफाइड ग्रेजुएट्स को सर्टिफिकेशन ये दे रहे हैं ना, तो जो कि future prospects of lack of young people in the state, ये सब है ना, ये एरर होगा। Sour Grapes में ये बोला गया New Zealand is COVID free and celebrating but must it show off. तो न्यूजीलैंड में क्या है, सारे रिस्ट्रिक्शन हटा दिए गए हैं, इंक्लूडिंग जो एडवाइजरी थी फॉर फिजिकल डिस्टेंसिंग वो भी हटा दी गई है, जब से उन्होंने जो कोविड नाइन्टीन के जो केसेस हैं वहाँ पे ज़ीरो एक्टिव केसेस हैं, तो टारगेट अचीव कर लिया तब से, है ना। अब लेकिन वहाँ से वहाँ पे क्या हो रहा है, अनबिलीवेबल एक सिचुएशन हो गई है, people are crowding into restaurants, bars, shops, और कपल्स जो है डेट पे जा रहे हैं, दे आर हगिंग लविंग, और जो फ्रेंड है ना उनके साथ हैंडशेक वगैरह सब कुछ कर रहे हैं। तो वहाँ पे मतलब ठीक है ये सब चीज़ें हो रही हैं, लेकिन थोड़ा बहुत तो ठीक है, मतलब आप जाओ डिनर करो बैठो, लेकिन इतना ज़्यादा फिर उसको एग्जैजरेट करना, तो ये सब है। वहाँ पे जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनको काफ़ी ज़्यादा लोग थैंकफुल मतलब उनके लिए हैं, और क्योंकि उन्होंने क्या था, जो पॉलिटिकल लीडरशिप थी उन्होंने अपने जो साइंटिस्ट थे उनकी बातें सुनी थी और लोगों से भी मतलब कॉन्स्टेंटली वो कम्युनिकेशन किया था। लेकिन अभी इतना ज़्यादा शो ऑफ क्यों है कि parading their victory over the pandemic is too much, है ना, तो यही सब चीज़ें बोला गया। And if the people could turn around and say that their leaders and policy makers should serve as an example, तो ये सब सारी चीज़ें हैं। मतलब जेसिंडा अर्डेन जो है और कंट्रीज़ के साथ भी बातचीत करें तो ये काफ़ी बेनिफिट होगा। Right moment for left, तो इस आर्टिकल में यही बोला गया है कि डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर किया था COVID nineteen as a health emergency on January thirty, लेकिन गवर्नमेंट ने मतलब उसी टाइम पे फॉर्मुलेट करनी चाहिए थी, इसका ट्रांसमिशन देखना चाहिए था क्या है, लेकिन इतना ज़्यादा कुछ हुआ नहीं। और अभी क्या कर रहे हैं, जो हिंदू राइट विंग है उसने उसको जब जमातियन वाला इशू हुआ या फिर जो फ्रूट सेलर वाले जो वीडियो थे, तो धीरे धीरे ये क्या हो गया, कम्युनलाइज्ड हो गया कोविड नाइन्टीन। तो डिज़ास्टर से मतलब ये बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव नेचर का ये हो गया। Its many minions have tried brand the Muslim community as the bearer of the disease, कि मुस्लिम ही इसको ला रहे हैं डिजीज़ को, ये सब चीज़ें बातें हो रही थी, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं कि पीएम केयर्स जो फंड है वो भी एक तरह से प्राइवेट प्लेटफॉर्म, मतलब इसको नेम क्यों दे दिया प्राइम मिनिस्टर केयर्स, है ना, तो ये भी डिस्टर्बिंग है। बाकी के जो प्रपोजल दिया हुआ है कि तीन साल की मिलिट्री ट्रेनिंग होगी, तो वो भी क्या है, डिस्टर्बिंग ही इसे बोला जा रहा है। और तो जैसे जिस तरह से यूएस में जो ब्लैक पीपल के के द्वारा जो यूएस में क्या हो रहा है, रिवॉल्ट हो रहा है, और जो माइग्रेंट्स की स्थिति है इंडिया में, and other backward and vulnerable section expose the inhuman, तो ये मतलब एक तरह से जो कैपिटलिस्ट पॉलिटिकल सिस्टम है उसी ऑर्डर को ये बताता है। तो हमें मतलब क्या करना होगा, एक न्यू सोशल ऑर्डर क्रिएट करना होगा जहाँ पे सिटीजन्स जो हैं वो इक्वालिटी, डिग्निटी और जस्टिस और सिक्योरिटी के साथ रहें, ठीक है। तो ऐसा डी, डी रजा का कहना था, right movement for the left. यहाँ पे जो आर्टिकल है वेयर्स आर जॉर्ज फ्लॉयड, ठीक है, तो ये भी माइग्रेंट्स, माइनॉरिटीज़ और वुमेन, पुअर जो दलित्स हैं, रूरल पुअर, आदिवासीज, तो उसी उसी के बारे में ये बताया गया है कि मतलब उनका जो है एक्सप्लॉयटेशन होता रहता है। और in this world of alternative reality, तो victim of offenders as in case of Muslim, तो यही सब चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। आप अगर पढ़ना है डिटेल में तो आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। Assam gas leak, two fire fighters dead, house damage, houses damage damage and blaze content, ठीक है। तो ये है फायर वहाँ पे हो गई थी। कौन सा पार्क था? डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क, ठीक है, Dibru Saikhowa national park and Magori Motapung wetland. तो यही मैं बता रही थी, मगोरी मोटापंग वेटलैंड ये क्या है, this is a biosphere reserve, it has birds and an entire ecosystem of micro life, the habitat has been destroyed forever, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया ये था, अभी जो पूरी तरह से लॉस्ट हो चुका है। This strategic road to DBO, तो DBO क्या है, दौलत बेगी Darbuk Shyok Daulat Beg Oldi road, ठीक है। तो लास्ट ईयर हमने इसे कंप्लीट किया था। और ये जो Galwan रिवर वैली रीजन है, ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या है, चाइनीज़ जो बिल्डअप यहाँ पे हो रहे हैं, तो ये जो D S D B O road है तो इसके लिए एक क्या है, डायरेक्ट थ्रेट है, ठीक है, चाइनीज़ बिल्डअप डायरेक्ट थ्रेट है इसके लिए। तो ये क्या करता है, क्योंकि DBO रोड जो है ये हाईवे इंडियन मिलिट्री को तिब्बत का जो जियांजिंग हाईवे है तो वहाँ पे एक्सेस देता है, जो अक्साई चीन से होकर गुजरता है, राइट। अब ये जो रोड है वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पैरेलल ही है, इसे eastern air of Jammu and Kashmir भी बोलता है, बोला जाता है। चाइनीज़ ने नाइनटीन फिफ्टीज़ में यहाँ पे ऑक्यूपेशन कर लिया था, उसके बाद का आपको पता है 1962 में वॉर हुआ था, लेकिन इसके रिस्पॉन्स में हमने यहाँ पे क्या किया था, कुछ जो मिलिट्री आउटपुट्स हैं वो क्रिएट भी किए थे, ठीक है। जैसे अभी जो है यहाँ पे जो आर्मीज़ है लद्दाख, लद्दाख, लद्दाख की जो मतलब आर्मी है वो, और इसके अलावा जो I T B P है पैरा मिलिट्री फोर्स है, तो वो यहाँ पे रेगुलरली पेट्रोलिंग करते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो दूसरा कंसर्न बताया गया था जो सी सी पैक है, ठीक है, सी पैक क्या है, this is also the critical region where China is currently constructing the China Pakistan corridor in Pakistan occupied Kashmir to which India has objected, है ना। तो एक मेजर कंसर्न ये है। बाकी का यही है कि जो सिनो पाकिस्तान बाउंड्री अग्रीमेंट हुआ था कंटेस्टेड बाय इंडिया 1963 में, तो उस टाइम पे 5180 square kilometre of PoK to China, ठीक है, ये था। What makes the D S D B O an all weather road in 37 pre fabricated military truss, तो इसमें एक मतलब ये यही सारी चीज़ें बोली गई है। जो श्योक रिवर है वो क्या है, itself a tributary of the Indus flowing through northern Ladakh and Gilgit Baltistan, it eventually rejoins the Indus at Karez east of Skardu, है ना। तो बस इसमें यही सब इम्पोर्टेंट था जो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। एंड बी आर ओ यहाँ पे है, जो बी आर ओ है is currently building a glaciated road, ठीक है। तो ये वाली चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे क्या करिए, glaciated road between Sasoma north of Leh near to Nubra valley, Nubra river to the Saser pass, but it could take several years to complete. But even when it is the alternate D S D O will remain critical to army and it defences in the region, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट थी। और सासेर पास का नाम याद रखना, ठीक है, Saser pass that was part of the that was part of the ancient route connecting Leh to Yarkand, ठीक है, एंशिएंट रूट, तो ये चीज़ है। नेक्स्ट है GM seeds debate and sowing agitation, ठीक है। तो GM seeds होते क्या है, conventional plant breeding involves crossing species of the same genus to provide the offspring with the desired traits of both parents, ठीक है। तो मतलब जो जेनेटिक इंजीनियरिंग होता है तो उसके द्वारा किसी भी प्लांट्स के जीन जीन में जो दूसरे जो प्लांट्स है उसमें डाल के एक न्यू जो स्पीसीज़ है क्रॉप्स की वो डेवलप की जाती है, ठीक है। तो उसी मतलब जो साइंटिफिक वे में जो अगर ट्रांसफॉर्म किया जाए तो उन्हीं को जीएम क्रॉप्स बोलते हैं। अब इसमें क्या है, जो जीएम क्रॉप्स हैं इंडिया में, BT cotton the only GM crop that is allowed in India has two alien genes from the soil bacterium Bacillus thuringiensis that allows the crop to develop a protein toxic to the common pest pink bollworm. And HTBT on the other, cotton is derived with the insertion of an additional gene from another soil bacterium which allows the plant to resist the common hybrid uh, glyphosate, ठीक है। अब इन बीटी ब्रिंजल तो ये अलाउड नहीं है यहाँ पे, और क्योंकि मतलब पहले तो अप्रूवल दे दिया था जो जी ई ए सी है उसने, लेकिन फिर बाद में काफ़ी ज़्यादा इसका अपोज हुआ तो इसको हटा दिया गया था। फिर D M H eleven mustard जो है ये भी Deepak Pental and colleague in the south campus of University of Delhi, इन्होंने ये डेवलप किए थे, लेकिन इसको भी क्या किया था, genetic modification allows cross pollination crop that self pollinates in nature, ठीक है, तो इसको भी हटा दिया गया था। अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो जीएम के काफ़ी सारे वेरिएंट्स हैं जो अवेलेबल हैं, जैसे मेज़ है, कैनोला है, सोयाबीन है, ठीक है, तो ये सब अवेलेबल है। अब what is the legal position of genetically modified crops in India, तो G E A C genetic engineering appraisal committee, ठीक है, यही अपेक्स बॉडी है जो क्या करती है, अलाउज करती है जितने भी कमर्शियल रिलीज होते हैं कि आप कमर्शियल प्रोडक्ट कर सकते हो प्रोडक्शन जीएम क्रॉप्स का। 2002 में G A C has allowed commercial release of BT cotton, यही मैं बता रही थी अभी। And 95% of the country's cotton area has since they then come under BT cotton. Environmental protection act 1989 के अंतर्गत अगर आपने मतलब अनअप्रूव्ड जीएम वेरिएंट को यूज़ किया तो जेल टर्म्स भी हो जाएगी पाँच साल की और एक लाख का जो है फाइन भी पड़ेगा, ठीक है, तो यही इसमें इंपॉर्टेंट था। How Gujarat estimated its lion population with holding a census, ठीक है, विदाउट होल्डिंग अ Census. तो आपको पता है कि लॉकडाउन की वजह से जो था Census नहीं हुआ, हर पाँच साल में एक बार ये कंडक्ट किया जाता है। लास्ट ईयर जो अभी हुआ था 2015 में हुआ था, जिसमें जो टाइगर की जो लॉयन की जो सॉरी लॉयन की जो पॉपुलेशन थी 2015 में वो बताई गई थी फाइव फाइव हंड्रेड ट्वेंटी थ्री, ठीक है, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी थ्री। और अभी जो है ये बढ़ के कितनी हो गई, सिक्स सेवेंटी फोर। तो सिक्स सेवेंटी फोर अभी नंबर ऑफ लॉयंस है। Why was the lion census not conducted this year, तो ऑलरेडी हम बता चुके हैं क्योंकि इसमें काफ़ी सारे जो फॉरेस्ट गार्ड्स हैं, फॉरेस्टर्स हैं, रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर्स हैं, उनको डिप्यूट करना पड़ता है पुलिसिंग ड्यूटी पे, है ना। लेकिन इस बार क्या था, भेजा नहीं क्योंकि कोरोना वायरस का स्प्रेड हो सकता था, फैल सकता था। अभी जो एक रिसेंट में एक केस भी देखा गया था न्यूयॉर्क के ब्रॉन्क्स जो जू था, तो वहाँ पे एक मतलब ह्यूमन टू टाइग्रेस जो था उसको कोरोना वायरस का स्प्रेड हुआ था, है ना। तो इस वजह से यहाँ पे बंद की गई थी ये सारी एक्टिविटी। तो अब जो मतलब यहाँ पे जो Gujarat फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है तो इन्होंने पॉपुलेशन मतलब ये बताई है एशियाटिक लॉयंस की, है ना। अभी अनाउंस sixty six seven four जो है ये नंबर है। तो ये जो सिक्स सेवेंटी फोर ये जो नंबर है लॉयन के, तो कहाँ से आए हैं, Census से नहीं आए, तो ये आए हैं in house exercise, ठीक है, जो एवरी फुल मून को की जाती है, इसका नाम क्या बोला गया है? Poonam Avlokan, ठीक है, Poonam Avlokan इसका नाम बोला गया है। तो यही चीज़ आपको मतलब याद रखनी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हो through Poonam Avlokan which is a monthly in house exercise carried out every full moon. Field staff and officer spend 24 hour assessing the number of lions and their locations in their respective jurisdiction. तो ये है, ये मैकेनिज्म कब डेवलप किया गया था? 2014 में किया गया था, जब मतलब 2015 के लिए Census प्रिपेयर कर रहे थे, ठीक है, किसके द्वारा? फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा किया गया था। तो काफ़ी सारे मतलब इसमें जितने भी डिवीजन थे तो ये सब इन्वॉल्व थे फॉरेस्ट के। And how is the observation different from a regular census? तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है कि जो LION Census होता है उसमें लार्जर पार्टिसिपेशन को देखा जाता है। 2000 ऑफिसर्स होते हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं, वॉलंटियर्स होते हैं। 2015 के Census में जैसे थे, है ना, ट्रांसपेरेंट होता है काफ़ी ज़्यादा। Observation this month was conducted by around 1400 forest staffs and a few expert. Lion census usually runs for more than 2 days, है ना, including a preliminary census and final census. तो यही चीज़ है। और इसमें मतलब क्या बोलते हैं इसको, block counting method in which census enumerator remain stationed at water points in a given block and estimate abundance of lions in the, that block. तो यही। अब LION ऑब्जर्वेशन में क्या होता है, is in house exercise conducted only by forest staff, केवल फॉरेस्ट स्टाफ होते हैं। And this methodology too is different as instead of remaining stationary at water points teams keep moving in their respective territories, ठीक है। तो यही सब चीज़ें। और इससे पहले भी क्या जो Census था वो पोस्टपोन हुआ था, तो पोस्टपोन हुआ था इससे पहले भी सिक्स्थ, एट्थ और इलेवेंथ Census हुआ था वेरियस रीजंस की वजह से। लेकिन जो था 1965 में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने रेगुलरली इसको कंडक्ट कराया। सबसे पहले जो हुआ था जूनागढ़ के जो नवाब थे 1936 में इन्होंने क्या कराया था, टाइगर LION Census कराया था और 1965 में रेगुलरली ये हुआ था। तो ये ज़रूरी है याद रखना। और 2015 में 523 थे, फिर 411 बढ़े 2010 में, मतलब 2010 में 411 थे, क्योंकि इतने कम क्यों थे उस टाइम पे जो 12 लॉयंस थे उनकी जान भी चली गई थी फ्लैश फ्लड्स और जो सी डी वी था कैनीज डिजीज टेम्पर वायरस, ठीक है, तो डिस्टेम्पर, कैनिन डिस्टेम्पर वायरस के कारण काफ़ी ज़्यादा जाने भी गई थी। एंड बेबियोसिस इन 2018, तो बेबियोसिस का भी आउटब्रेक हुआ था गिर में, मेनली ईस्ट में, समर में टू अभी वहाँ पे और भी रिपोर्टेड मतलब हुए हैं केस, ठीक है। तो ये जो दो, दो डिजीज़ हैं ये भी याद रखना। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको लेक्चर पसंद आया। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you, have a nice day.